नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे हिंदी ज्ञान बोध चैनल पर। दोस्तों, हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की चैप्टर वाइज सीरीज़ कर रहे थे, तो आज के वीडियो लेक्चर में हम हिंदी गद्य की अन्य विधाएँ, जिसमें यात्रा वृत्तांत, संस्मरण, रेखाचित्र, जीवनी, आत्मकथा, इंटरव्यू, पत्र, डायरी से संबंधित जितने भी 2004 से 2019 तक के प्रश्न पूछे गए हैं, उन सारे प्रश्नों को मैंने आज के वीडियो लेक्चर में संग्रहित किया है। उम्मीद करती हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, और इस वीडियो को लेकर आपकी क्या फीडबैक है मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अब तक हमने पचपन वीडियो लेक्चर कर लिए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के ऊपर, जिसमें मैंने गद्य विधाओं के ऊपर, जैसे मैंने आज वन लाइनर वाले प्रश्न लिए हैं, इससे पहले मैंने इन्हीं गद्य विधाओं के ऊपर अनुक्रम से संबंधित भी वीडियो लेक्चर बनाया है, और सुमेलन से संबंधित जो गद्य विधाओं के ऊपर जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं उनके ऊपर वीडियो लेक्चर बनाया है। तो अब तक गद्य विधाएं के ये आज को लेके तीन वीडियो हो जाएंगे। अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट मैंने बना दी है और डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगी, अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो लेक्चर का पहला प्रश्न करते हैं यात्रा वृत्तांत से। निम्नलिखित रचनाओं में से कौन सा यात्रा वृत्तांत है? दिसंबर 2005 का प्रश्न है। ये चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें हमें यात्रा वृत्तांत रचना ढूंढनी है। तो सही विकल्प जो है वो है चीड़ों पर चांदनी। ये यात्रा वृत्तांत है, किसकी है? चलिए चारों विकल्प जो दिए गए हैं उत्तर सहित पढ़ लेते हैं हम इनको। चीड़ों पर चांदनी जो है यात्रा वृत्तांत, ये निर्मल वर्मा की है जो उन्नीस सौ चौंसठ की है। भूले बिसरे चित्र उन्नीस सौ उनसठ की है, भगवती चरण वर्मा की है, और ये यात्रा वृत्तांत नहीं है, ये उपन्यास है। देखिए यहाँ पे चार अलग-अलग रचनाएं पूछी गई हैं जिसमें यात्रा वृत्तांत, उपन्यास, रेखाचित्र, संस्मरण है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, और इनको एक जगह संग्रहित करने का मेरा मकसद यही है ताकि आप देखें कि किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं, किस तरह से पूछे जाते हैं अलग-अलग कवि और उनकी रचनाएं। तो इसमें जो भूले बिसरे चित्र है भगवती चरण वर्मा की है, एक उपन्यास है। अपनी खबर पांडे बेचन शर्मा उग्र की है जो 1960 की है, और ये एक रेखा चित्र है। पथ के साथी ये महादेवी वर्मा का संस्मरण है जो 1956 की है। ये चारों बहुत ही महत्वपूर्ण है, पूछी जाती हैं और आगे भी पूछी जा सकती हैं। तो आपको इनके सन और इनके रचनाकार और किस विधा की हैं, जैसे यात्रा वृत्तांत, उपन्यास, रेखाचित्र, ये सब आपको पता होना चाहिए कि किस विधा की ये रचना है। इस तरह के प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो ये सारे कवि और इनकी रचनाएं बहुत ही महत्वपूर्ण है, आपको याद होनी चाहिए। अगला प्रश्न, आगे की कौन सी रचना यात्रा पर आधारित है? दिसंबर 2006 का प्रश्न है। जो यात्रा पर आधारित रचना है वो है एक बूंद सहसा उछली। चलिए चारों विकल्प के उत्तर भी पढ़ लेते हैं हम।
यहाँ पे एक बूंद सहसा उछली एक यात्रा वृत्तांत है जो अगे की है, ये 1960। यहाँ पे देखिए अगे की ही सारी रचनाएं पूछी गई हैं, लेकिन अलग-अलग विधा से पूछी हैं। यहाँ पे यात्रा वृत्तांत पूछा है, निबंध पूछा है, कविता संग्रह पूछा है, कहानी संग्रह। यहाँ पे देख लीजिए चारों विकल्प में अगे की ही रचनाएं पूछी हैं, लग, लेकिन अलग-अलग विधा से पूछी है। तो चलिए पढ़ लेते हैं। आत्मनेपद एक निबंध संग्रह है जो 1960 की है। बावरा अहेरी कविता संग्रह है जो उन्नीस सौ चौवन की है। जयदोल एक उन्नीस सौ इक्यावन की है, एक कहानी संग्रह है। ये चारों विधाओं की रचनाएं जो पूछी गई हैं बहुत ही महत्वपूर्ण हैं, रिपीट होती रहती हैं। तो आपकी इन विधाओं के नाम और इनके साथ में सन और किन रचनाकार की है ये सारी अगे की हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगला प्रश्न, अरे यायावर रहेगा याद किसके द्वारा रचित यात्रा वृत्तांत है? दिसंबर 2010 का प्रश्न है। तो ये चार विकल्प दिए हैं जिसमें सही उत्तर हो जाएगा अगे। यहाँ पे अगे की ये यात्रा वृत्तांत है, अरे यायावर रहेगा याद, जो उन्नीस सौ तिरपन की है। इसी तरह अगला प्रश्न, एक बूंद सहसा उछली किस विधा की रचना है? देखिए यहाँ पे विधा पूछ लिया गया है, तो ये एक यात्रा वृत्तांत है, दिसंबर 2012 में पूछा गया। मैंने मैंने बताया था ना आपको कि किस तरह से इसकी विधाएं भी पूछ ली जाती हैं, सन भी पूछा जाता है, रचनाकार भी पूछा जाता है। तो महत्वपूर्ण कवि और उनकी रचनाएं ही ज़्यादातर पूछी जाती हैं, तो आप इनको ज़्यादातर ध्यान ही रखें। अगला प्रश्न, शेष यात्रा की लेखिका कौन है? जून 2013 का प्रश्न है। शेष यात्रा उषा प्रियंवदा की ये रचना है। अगला प्रश्न, अथातो घुमक्कड़ जिज्ञासा किस विधा से संबंधित रचना है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो ये भी एक यात्रा वृत्तांत है जो 1948 की है, राहुल सांकृत्यायन की ये विधा है। अगला प्रश्न, अरे ये यावर रहेगा याद किसका यात्रा वृत्तांत है? जून 2013 का प्रश्न है। ये आगे का है ये यात्रा वृत्तांत जो उन्नीस सौ तिरपन की है। देखिए रिपीट हो रहा है किस तरह से प्रश्न। यहाँ पे भी देखिए घुमक्कड़ शास्त्र के लेखक कौन है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो ये राहुल सांकृत्यायन की है जो 1948 की है। उसके बाद अगला प्रश्न है, दिसंबर 2014 का पूछा गया, पृथ्वी प्रदक्षिणा के लेखक कौन है? तो ये हैं शिव प्रसाद गुप्त जो 1914 की है ये। अगला प्रश्न, निर्मल वर्मा का यात्रा संस्मरण चीड़ों पर चांदनी आधारित है। दिसंबर 2015 का प्रश्न है। चीड़ों पर चांदनी एक यूरोप प्रवास पर आधारित एक यात्रा संस्मरण रचना है जो 1964 की है, निर्मल वर्मा की यह है रचना। अगला प्रश्न देखिए किस तरह से रिपीट हो रहा है। 2016 में भी ये पूछा गया दिसंबर में, घुमक्कड़ शास्त्र यात्रा वृत्तांत के लेखक कौन है? तो ये है राहुल सांकृत्यायन जो 1948 की है। अब संस्मरण से जो प्रश्न पूछे गए हैं उनको मैंने लिया है। यहाँ पे शेष स्मृतियाँ संस्मरण के लेखक कौन है? जून 2009 का प्रश्न है। तो ये है रघुवीर सहाय।
ये रघुवीर सहाय का शेष स्मृतियाँ संस्मरण है। अगला प्रश्न, व्योमकेश दरवेश के लेखक कौन है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो व्योमकेश दरवेश विश्वनाथ त्रिपाठी की है, जो 1910 की ये रचना है। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सी कृति संस्मरण विधा की नहीं है? अब पूछा जा रहा है कि ये चार विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से पूछा है कि कौन सी नहीं है संस्मरण विधा, तो वो है मित्र संवाद। मित्र संवाद एक संस्मरण विधा नहीं है, ये केदारनाथ अग्रवाल और रामविलास शर्मा के पत्रों का संकलन है। अगला प्रश्न, महादेवी वर्मा की किस कृति में जीव जंतुओं और पशु पक्षियों से संबंधित संस्मरण है? जून 2015 का प्रश्न है। ये चार विकल्प दिए हैं जिसमें सही उत्तर हो जाएगा मेरा परिवार। मेरा परिवार कृति में जीव जंतुओं और पशु पक्षियों से संबंधित संस्मरण लिखा गया है। यहाँ चारों विकल्प को हम पढ़ लेते हैं। अतीत के जलचित्र 1941 की है, पथ के साथी 1956, स्मृति की रेखाएं 1943, मेरा परिवार 1972। ये सारी रचनाएं महादेवी वर्मा की हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, पूछी जाती हैं अदल बदल करके, तो आपको याद होने चाहिए इनके सन। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा संस्मरणात्मक ग्रंथ कृष्णा सोबती द्वारा रचित है? जून 2016 का प्रश्न है। तो चार विकल्प दिए हैं जिसमें से उत्तर हो जाएगा हम हशमत। हम हशमत संस्मरणात्मक ग्रंथ है जो कृष्णा सोबती की है, 1977 की ये रचना है, ग्रंथ है। अगला प्रश्न रेखा चित्र से लिया गया है। पशु पक्षियों पर लिखित महादेवी वर्मा का रेखा चित्र संकलन है। ये चार विकल्प दिए हैं। जून 2010 का प्रश्न है। देखिए यहाँ पे प्रश्न किस तरह से घुमा के पूछा है, इसमें सही उत्तर हो जाएगा मेरा परिवार। ये सारी रचनाएं महादेवी वर्मा की हैं। देखिए यहाँ पे भी रिपीट हुआ है, जिनमें अतीत के जलचित्र 1941, पथ के साथी 1956, स्मृति की रेखाएं 1943, मेरा परिवार 1972 की है। अगला प्रश्न, महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखाचित्र नहीं है। यहाँ पे पूछा है नहीं है, दिसंबर 2016 का प्रश्न है। तो यहाँ चार विकल्प दिए हैं जिसमें माटी की मूर्तें महादेवी वर्मा द्वारा रचित रेखाचित्र नहीं है। अब चारों विकल्प पढ़ लेते हैं। यहाँ पे अतीत के जो जलचित्र हैं 1941 की है, पथ के साथी 1956, स्मृति की रेखाएं यहाँ पे 1943। देखिए यहाँ पे महादेवी वर्मा के जो रेखा चित्र हैं पूछे गए हैं और रिपीट हुआ है ये भी। तो जो इसमें पूछा है रेखा चित्र नहीं है, तो माटी की मूर्तें महादेवी वर्मा की रेखा चित्र नहीं है जो 1946 की है। अगला प्रश्न, इस समय तो भारतीय पुरुष जैसे अपने मनोरंजन के लिए रंग बिरंगे पक्षी पाल लेता है, उपयोग के लिए गाय और घोड़ा पाल लेता है, उसी प्रकार वह एक स्त्री को पालता है तथा पालित पशु पक्षियों के सम्मान ही वह उसके शरीर और मन पर अधिकार समझता है। उपर्युक्त कथन किसका है? जून 2019 का प्रश्न है। तो ये कथन लिया गया है महादेवी वर्मा की रचना से, जो है मेरा परिवार, उस रचना से ये पंक्ति ली गई है। अगला प्रश्न जीवनी से है। आवारा मसीहा किसकी रचना है? जून 2010 का प्रश्न है। तो आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की है, जो 1974 की ये रचना है। अगला प्रश्न, आवारा मसीहा रचना किसके जीवन पर आधारित है? दिसंबर 2010 का प्रश्न है। देखिए यहाँ पे रिपीट हुआ है प्रश्न, लेकिन यहाँ पे जून में पूछा गया, ये दिसंबर में पूछा गया। तो यहाँ पे पूछा है, यहाँ पे पूछा है आवारा मसीहा किसकी रचना है, और यहाँ पे पूछा है आवारा मसीहा किसके जीवन पे आधारित है। तो ये शरद चंद्र के जीवन पर आधारित है। और किसने लिखा है? विष्णु प्रभाकर ने 1974 में, ये भी याद होना चाहिए आपको। अगला प्रश्न है, शिखर से सागर तक किस रचनाकार की जीवनी है? जून 2012 का प्रश्न है। तो ये जो जीवनी है ये अगे की है, 1986 की। अगला प्रश्न, व्योमकेश दरवेश किस विधा की रचना है? दिसंबर 2012 का प्रश्न है। तो ये एक जीवनी है जो विश्वनाथ त्रिपाठी द्वारा रचित है, 2010 की ये विधा रचना है। अगला प्रश्न, मिला तेज से तेज किस विधा की रचना है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो मिला तेज से तेज एक जीवनी है जो सुभद्रा कुमारी चौहान की जीवनी इनकी पुत्री सुधा चौहान ने मिला तेज से तेज नामक पुस्तक में लिखी है। ये आपको याद होना चाहिए, पूछा किसी भी तरह से जा सकता है, तो आपने इसको ध्यान रखना है। मैंने उठा के पूरा लिख ही दिया, तो आप पढ़ लीजिएगा। अगला प्रश्न है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का जीवन चरित्र ग्रंथ के रचनाकार कौन है? जून 2015 का प्रश्न है। तो भारतेंदु हरिश्चंद्र के जीवन चरित्र ग्रंथ है, किसने लिखा? तो ये राधा कृष्ण दास जी ने लिखा है, याद रखिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, आप चाहे तो क्लिक होकर डायरेक्ट ज्वाइन हो सकते हैं। वहाँ पे मैं स्टडी मटेरियल के साथ साथ मॉक और अपडेट करती रहती हूँ और मैंने व्हाट्सएप ग्रुप भी बना रखा है, अगर आप चाहें तो ज्वाइन हो सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगला प्रश्न है, आवारा मसीहा औपन्यासिक जीवनी किसके जीवन पर आधारित है? जून 2016 का प्रश्न है। यहाँ पे देख लीजिए, फिर से प्रश्न को चेंज कर दिया है। अब यहाँ पे लिखा है औपन्यासिक जीवनी, थोड़ा कंफ्यूजन के लिए। तो यहाँ पे जो है इसका सही उत्तर है ये है शरद चंद्र, जो उन्नीस सौ चौहत्तर की है। अगला प्रश्न, महात्मा गांधी की जीवनी अकाल पुरुष गांधी के लेखक कौन है? जून 2016 का प्रश्न है। तो महात्मा गांधी की जीवनी अकाल पुरुष गांधी के लेखक हैं जनेन्द्र कुमार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना जीवनी नहीं है? अब पूछा जीवनी नहीं है तो मेरी पत्नी और भेड़िया जीवनी नहीं है। ये नवंबर 2017 का प्रश्न है। चार विकल्प दिए हैं तो चलिए इनको भी पढ़ लेते हैं। चार विकल्प जो दिए हुए हैं ये जीवनी आपको याद होनी चाहिए। मैं जितना हो सका है मेरे से मैंने कोशिश करी है कि उनको मैं यहाँ पे उत्तर सहित लगा सकूँ, लेकिन आपने चारों विकल्प सहित याद करना है। जो मैंने आपको बुक बताई है यूथ कंपटीशन टाइम, उसमें चारों ऑप्शनों को विद डिटेल में लिखा हुआ है। आप चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं, चाहें क्या आपने ख़रीदनी है अगर पास करना है Ugc net तो, तो आप उसको परचेज़ करें, उसको पढ़ें, आराम से हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका जो सही उत्तर है वो है सी, मेरी पत्नी और भेड़िया। ये धर्मवीर भारती की दलित आत्मकथा है जो 2009 की है। ये जीवनी नहीं है क्योंकि इसमें पूछा है जीवनी नहीं है। आवारा मसीहा किस, किसके जीवन पर आधारित है? यहाँ पे पूछा है आवारा मसीहा किसके जीवन पर आधारित है। अब देख लीजिए जून 2018 में भी पूछ लिया ये प्रश्न, बहुत महत्वपूर्ण है, आपने ध्यान रखना है। तो ये है शरद चंद्र के जीवन पर आधारित है। किसने लिखी है? विष्णु प्रभाकर ने। कब लिखी है? 1974 में। ये यहाँ पे मैंने लिख दिया है, मेंशन कर दिया है, आप ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, वट वृक्ष को छाया में किस लेखक की स्मृति को सुरक्षित रखने के लिए लिखी गई? दिसंबर 2018 का प्रश्न है। तो ये लिखी गई है अमृतलाल नागर की स्मृति को सुरक्षित रखने के लिए लिखी गई। किसने लिखी है? आ, उनकी पत्नी ने लिखी है, कुमुद नागर ने। कुमुद नागर अमृतलाल नागर की पत्नी है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित जीवनी परक कृतियों में से कौन सी कृति रोमा रोला की है? जून 2019 का प्रश्न है। यहाँ चार विकल्प दिए हैं जिसमें सही उत्तर हो जाएगा सी, महात्मा गांधी विश्व के अद्वितीय पुरुष हैं। ये विकल्प सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, देखिए यहाँ पे फिर से रिपीट हो रहे हैं दिसंबर 2019 में। मैं कहती थी ना कि रिपीट होते हैं प्रश्न, देख लो। आवारा मसीहा किस साहित्यकार की औपनिवेशिक जीवनी है? तो ये है शरद चंद्र। अगला प्रश्न, इतना रिपीट हुआ है कि मैंने इसको दोबारा लिखा ही नहीं इसका उत्तर, <laughs> तो आप ध्यान रखिएगा। अब आत्मकथा के ऊपर जो प्रश्न पूछे गए हैं अब उनको मैंने यहाँ पे लिया है। निम्नलिखित रचनाओं में आत्मकथा कौन सी नहीं है? अब पूछ रहा है कौन सी आत्मकथा नहीं है। दिसंबर 2010 का प्रश्न है। ये चार विकल्प दिए हैं जिसमें माटी की मूर्तें आत्मकथा नहीं है। चलिए विकल्प सहित पढ़ लेते हैं इनका उत्तर।
मेरी आत्मकहानी श्याम सुंदर दास की है। मेरी असफलताएं बाबू गुलाब राय की है। मेरी जीवन यात्रा राहुल सांकृत्यायन की है जो 1946 की है। माटी की मूर्ति एक रेखा चित्र है रामवृक्ष बेनीपुरी की है जो 1946 की है। ये आपने याद रखना है। देखिए किस तरह से कंफ्यूजन वाले ऑप्शन दिए गए हैं, तो बच्चा क्यों नहीं कंफ्यूज होगा होगा अगर याद होगा अच्छे से तो अच्छे से छांट पाएगा इन चारों विकल्प में से सही उत्तर। पूछा है आत्मकथा नहीं है तो माटी की मूर्तें रामवृक्ष बेनीपुरी की हैं जो आत्मकथा नहीं है क्योंकि ये एक रेखा चित्र है 1946 की। आपने याद रखना है, चारों इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति आत्मकथा है? अब पूछा है आत्मकथा है, जून 2010 का प्रश्न है। तो अर्धकथानक आत्मकथा है। चार विकल्प दे दिए गए हैं, चारों विकल्प को चलो पढ़ लेते हैं उत्तर सहित। कलम का सिपाही जो उन्नीस सौ बासठ की है, अमृत राय द्वारा लिखी गई एक जीवनी है। चीड़ों पर चांदनी एक यात्रा वृत्तांत है जो निर्मल वर्मा द्वारा लिखी गई है उन्नीस सौ चौंसठ में। अर्धकथानक एक आत्मकथा है जो बनारसी दास द्वारा लिखी गई है आत्मकथा। यहाँ पे आत्मकथा ही पूछा है तो यहाँ पे ये देखिए चार अलग अलग विधाओं में से प्रश्न पूछे गए हैं और उसके बाद पूछा गया है आत्मकथा कौन है। जीवनी भी दे दिया, यात्रा वृत्तांत भी दे दिया और उपन्यास भी दे दिया और उसमें से एक आत्मकथा दे दी और वही आत्मकथा हमने छांटनी थी। अगर हमें याद होता तो हम इसको छांट पाते। अब यहाँ पे तीसरा जो ऑप्शन है अर्धकथानक सोलह सौ इकसठ की है, बनारसी दास कृत द्वारा रचित ये आत्मकथा। यहाँ पे देख लीजिए ऑप्शन कौन सी कृति आत्मकथा है। यहाँ चारों विकल्प के उत्तर सहित लगा दिए हैं, आप देख लीजिएगा। तो चलिए अगला प्रश्न करते हैं। हाँ ये तो रह गया। बाण भट्ट की जो आत्मकथा है ये हजारी प्रसाद द्विवेदी की है जो एक उपन्यास है 1946 की है। अगला प्रश्न, पिंजरे में मैना किसकी आत्मकथा है? जून 2012 का प्रश्न है। तो पिंजरे में मैना चंद्र किरण सोनरेक्सा की है जो 2008 की है। अगला प्रश्न, झोपड़ी से राजभवन तक के लेखक कौन है? जून 2013 सेकंड पेपर का प्रश्न है। तो ये झोपड़ी से राजभवन तक ये माता प्रसाद की दलित आत्मकथा है जो 2002 की है। ये आपने याद रखनी है, देख लीजिए, उत्तर लगा दिया मैंने यहाँ पे। अगला प्रश्न है, अर्धकथानक किस विधा की रचना है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो देखिए पहले पूछा गया अर्धकथानक किसकी रचना है, तो अर्धकथानक बनारसी दास कृत की आत्मकथा है। अब पूछा है अर्धकथानक की भाषा क्या है, तो यहाँ पे भाषा है ब्रजभाषा। तो देख लीजिए किस तरह से प्रश्न पूछते हैं, घुमा फिरा के ऑप्शन को ही मतलब प्रश्न बना देंगे और प्रश्न को ही चेंज कर देंगे, इस तरह से पूछते हैं प्रश्न।
तो अर्धकथानक नरसीदास कृत की है जो 1641 की है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी दलित आत्मकथा नहीं है? पूछ रहा है दलित आत्मकथा है ही नहीं, दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो दलित आत्मकथा जो नहीं है वो है अपनी खबर। चलिए पढ़ लेते हैं विकल्प इसका भी। नागफनी जो है रूप नारायण सोनकर की है जो 2007 की है ये, और जूठन उन्नीस सौ संतानवे की है ओम प्रकाश वाल्मीकि की। अपनी खबर पांडवेचरण शर्मा उग्र की है जो 1960 की है, और ये रेखा चित्र है। मुर्दहिया एक तुलसीराम की दलित आत्मकथा है जो 2010 की है। यहाँ पे चारों विकल्प दिए हैं जिसमें से तीन तो दलित आत्मकथा है, एक जो है वो रेखा चित्र डाल दिया है। तो रेखा चित्र कौन सी है? वो है अपनी खबर पांडवेचरण शर्मा उग्र की जो 1960 की है। ये रेखा चित्र है, ये दलित आत्मकथा नहीं है। बाकी तीन दलित आत्मकथा हैं और ये तीनों महत्वपूर्ण हैं, तो आपको इनके सन और इनके लेखक याद होने चाहिए और किस विधा की हैं ये भी पता होना चाहिए। एक दलित आत्मकथा है, एक आत्मकथा है, तो आपने ध्यान रखना है दोनों चीज़ों में, दोनों में से प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, लगता नहीं है दिल मेरा आत्मकथा की लेखिका कौन है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है, तो ये कृष्णा अग्निहोत्री की है उन्नीस सौ संतानवे की। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना आत्मकथा है? अब पूछ रहा है आत्मकथा कौन सी है। ये चार विकल्प दिए हुए हैं जिसमें से सही उत्तर है मेरे सात जन्म। ये आत्मकथा है किसकी है? हंसराज रहबर की है जो 1986 की है। जून 2014 का प्रश्न है। अगला प्रश्न है, आत्मनिरीक्षण के लेखक कौन है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है। तो आत्मनिरीक्षण के लेखक हैं सेठ गोविंद दास और ये रचना उन्नीस सौ अट्ठावन की है, ये भी याद रखिएगा आप इनके सन। दे हरि भाई विदेश किस विधा की रचना है? जून 2014 का प्रश्न है, तो ये एक आत्मकथा है। अगला प्रश्न, प्रभा खेतान की आत्मकथा कौन सी है? ये चार विकल्प दिए हैं, इसमें से सही उत्तर हो जाएगा सी, अन्याय से अन्याय तक, ये इसकी आत्मकथा है। चलिए विकल्प सहित पढ़ लेते हैं, इसका उत्तर सहित पढ़ लेते हैं। एक कहानी यह भी मनु भंडारी की है जो 2007 की। पिंजरे में मैना 2008 की है, चंद्र किरण सोनरक्षा। अन्याय से अन्याय तक प्रभा खेतान की है जो 2007, हाथ से रमणिका गुप्ता की है दो, 2005 की है। इसमें से पूछा है आत्मकथा कौन है, तो प्रभा खेतान की ये आत्मकथा है, आपने इसको ध्यान रखना है सन सहित। अगला प्रश्न है, एक पत्नी के नोट्स की रचना किसकी है? दिसंबर 2014 का प्रश्न है, तो एक पत्नी के नोट्स ममता कलिया की है और ममता कलिया की ये रचना है जो एक उपन्यास है उन्नीस सौ संतानवे की। अगला प्रश्न है, मुड़ मुड़ कर देखता हूँ किसकी आत्मकथा है? जून 2016 का प्रश्न है, तो ये मुड़ मुड़ कर देखता हूँ राजेंद्र यादव की है जो 2001 की रचना है। रमणिका के लेखक कौन है? जून 2016 का प्रश्न है, तो ये तुलसीराम की रमणिका दलित आत्मकथा है जो 2013 की है। अगला प्रश्न, अपनी खबर किस लेखक की आत्मकथा है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है। देखिए, पहले पांडे शर्मा उग्र की आत्मकथा पूछी जाती थी, अब यहाँ पे आत्मकथा दे के पूछा है कि किसकी आत्मकथा है। तो देख सकते हैं किस तरह से घुमाते हैं प्रश्न को। तो ये है अपनी खबर 1960। अगला प्रश्न है, वृंदावन लाल की आत्मकथा कौन सी है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है। तो अपनी कहानी वृंदावन लाल वर्मा की आत्मकथा है जो 1970 की है। अगला प्रश्न है, मनु भंडारी अपनी आत्मकथा में आपका बंटी उपन्यास की विभिन्न समीक्षाओं में किस पक्ष को उपेक्षित मानती है? जून 2019 का प्रश्न है। तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा मुख्य स्त्री पात्र स्त्रीत्व को मानती है। ये चार विकल्प दिए हैं जिसमें सही उत्तर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यह मेरे जीवन का केवल अर्ध सत्य है, मैंने केवल अपने बहिरंग जीवन का ही विवरण दिया है, जहाँ तक अंतरंग जीवन का प्रश्न है वह नितांत मेरा अपना है, आपको उसका सहभागी बनाने की उदारता मुझमें नहीं है। उपयुक्त वक्तव्य किस आत्मकथाकार का है? जून 2019 का प्रश्न है। तो ये है डॉक्टर नागेंद्र का। अगला प्रश्न, अब अन्य विधाओं में से पूछा गया प्रश्न है तो मैंने ले लिया है इनको। चेखव एक इंटरव्यू किसकी रचना है? दिसंबर 2013 का प्रश्न है। तो ये है राजेंद्र यादव की। अगला प्रश्न है, मित्र संवाद पत्र साहित्य किनके बीच लिखे गए पत्रों का संग्रह है? यहाँ पे देखिए ये प्रश्न भी घुमा के पूछा है। दिसंबर 2013 का प्रश्न है, ये पहले भी प्रश्न पूछा गया है, आप वीडियो को पीछे बैक करके देख लीजिएगा, ये प्रश्न पूछा गया है। इसमें ये किन लेखकों के बीच के पत्रों का संग्रह है? तो ये है रामविलास शर्मा और केदारनाथ अग्रवाल के पत्रों का संग्रह है मित्र संवाद। अगला प्रश्न है, शाश्वती डायरी के लेखक कौन है? तो ये हैं अगेजी, जून 2015 का प्रश्न है। प्रवास की डायरी के लेखक कौन है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है। तो प्रवास के डायरी के लेखक हैं हरिवंश राय बच्चन जी, जो 1971 की है। अगला प्रश्न है, ऋण जल धन जल रिपोर्ताज के लेखक कौन है? दिसंबर 2016 का प्रश्न है। तो ये है फणीश्वरनाथ रेणु की रिपोर्ताज जो 1977 की है। चलिए ये तो ख़त्म हो गया। ये था आज का वीडियो लेक्चर। उम्मीद करती हूँ आप सभी को पसंद आया होगा। और आज के वीडियो की फीडबैक अपने मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर देनी है कि आपको वीडियो कैसा लगा। और वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, कितनी मेहनत करती हूँ मैं आप सबके लिए। एक लाइक से ही तो मुझे पता चलता है कि मेरे बनाए हुए वीडियोज़ आपको पसंद आते हैं कि नहीं आते हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।